Hello friends, welcome to Horrorland. तो हम आपके लिए फिर लेकर आए हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो जिसका नाम है THE COLLECTION, जो कि 2012 में रिलीज़ हुई थी और ये मूवी 2009 में आई हुई THE COLLECTOR का सीक्वल है, यानी कि सेकंड पार्ट। इस मूवी को मार्कस डंस्टन ने डायरेक्ट किया है और इसके I M D B rating 6.1 out of 10 stars है। मूवी के दोनों पार्ट वाकई में काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, जो कि आप सभी को ज़रूर देखना चाहिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। मूवी की स्टार्टिंग में हम एक रिच आदमी को देखते हैं जो कि अपनी छोटी सी बच्ची के साथ कार में कहीं पर जा रहा था और अचानक उस कार का एक्सीडेंट हो जाता है, जिसके बाद इस सीन यहीं पर कट हो जाता है। फिर हम एक टीवी न्यूज़ को देखते हैं जिसमें न्यूज़ रीडर ये कह रही थी कि शहर में एक सीरियल किलर काफ़ी ज़्यादा हत्याएं कर चुका है। वो सीरियल किलर लोगों को किडनैप करके उन्हें मार डालता है और वहाँ से सबूत छिपाकर भाग जाता है, जिससे कि वो कभी भी पकड़ा नहीं गया। बैकग्राउंड में उस सीरियल किलर के द्वारा मारे गए लोगों को दिखाया जाता है, जिसमें बच्चे, बड़े और सभी तरह के लोग शामिल थे। न्यूज़ में आगे बताया जाता है कि Arkin नाम का एक चोर किडनैप हुआ है और उसकी बीवी टीवी पर उसके लिए मदद मांग रही थी। अगले सीन में Elena नाम की एक लड़की अपने बॉयफ्रेंड से बात करती है जो कि मिलने वाले थे, लेकिन उसका बॉयफ्रेंड उससे मिलने से मना कर देता है, जिसके बाद Elena को अपनी फ्रेंड मिसी का फ़ोन आता है और वो उसे एक अंडरग्राउंड पार्टी में ले जाने के लिए कहती है। Elena वही लड़की थी जिसका एक्सीडेंट बचपन में हुआ था और इसी के कारण उसे सुनने में दिक्कत होती थी और Elena सुनने के लिए हियरिंग एड लगाया करती थी, जिसके बाद वो मिसी और एक दोस्त के साथ अंडरग्राउंड पार्टी में पहुंच जाते हैं। उस क्लब में काफ़ी शोर शराबा था और सभी पार्टी एंजॉय कर ही रहे थे कि Elena को अपना बॉयफ्रेंड ब्रायन किसी और लड़की के साथ दिख जाता है। Elena अपने बॉयफ्रेंड को किसी और लड़की के साथ देखकर गुस्से में आ जाती है और ब्रायन को एक जोरदार पंच मारने के बाद अपसेट होकर पार्टी हॉल से बाहर चली जाती है और रोते हुए एक रूम में पहुंच जाती है, जहां पर उसे रेड कलर का बॉक्स दिखाई देता है जिसमें से किसी की आवाज़ आती है और Elena उस बॉक्स को ओपन कर देती है। उस बॉक्स में Arkin नाम का वही चोर होता है जो कि हाल ही में उस सीरियल किलर के द्वारा किडनैप हुआ था। Elena जैसे ही उस बॉक्स को खोलती है तो उसके द्वारा डेथ ट्रैप एक्टिवेट हो जाता है, जो कि उस सीरियल किलर यानी कि Collector ने ही सेट किया था, जिससे होता यह है कि पार्टी हॉल के सारे गेट बंद हो जाते हैं और एक तेज़ घूमता हुआ ब्लेड उन लोगों की तरफ आता है जो कि पार्टी में थे और एक एक करके सभी के शरीर को उड़ा देता है और वहां पर मौजूद सभी लोग मर जाते हैं। पार्टी हॉल से बचे हुए लोग एक रूम में पहुंच जाते हैं जो कि Collector द्वारा सेट किया हुआ एक और डेथ ट्रैप था, जिसमें कि Elena की दोस्त मिसी भी होती है। फिर वो रूम एक केज में बदल जाता है और ऊपर की वॉल धीरे-धीरे नीचे आती है और उस केज में मौजूद सभी लोग उस केज में दबकर मर जाते हैं। Arkin Elena की एक क्लिप से अपनी जंजीरें खोल लेता है और वो खिड़की से कूदकर भाग जाता है, लेकिन जमीन पर गिरते वक्त Arkin के हाथ की हड्डी टूट जाती है। अब उस क्लब में सिर्फ Elena ही बचती है, जिसे Collector पकड़ लेता है और बॉक्स में डाल देता है और बॉक्स को बंद कर देता है। जब Arkin को होश आता है तो वो हॉस्पिटल में होता है और उसे वो सब कुछ याद आता है जो कि उसने सहा था। Collector ने उसे टॉर्चर करते वक्त उसके दांत निकाल दिए थे और उसे कई तरह के कीड़ों से कटवाया था। फिर वहां पर Arkin की वाइफ आ जाती है और दोनों एक बुके को देखते हैं जो कि Collector ने भिजवाया था, जिसमें एक नोट मिलता है और उस पर यह लिखा हुआ था कि वो Arkin से जल्दी ही मिलेगा। रात के समय उस हॉस्पिटल में एक आदमी आता है और वो Arkin को Elena की फ़ोटो दिखाकर उससे ये पूछता है कि क्या वो जिंदा थी या मर गई थी, क्योंकि उसकी लाश वहाँ से नहीं मिली। उस आदमी का नाम लुसेलो था और उसे Elena के पिता ने हायर किया था। उसके पास सिर्फ 48 घंटे थे Elena को ढूंढने के लिए, जिसमें उन्हें Arkin की मदद चाहिए थी, क्योंकि Arkin ही एक इकलौता इंसान था जो कि Collector के ट्रैप से जिंदा बचकर आया। इधर Elena को होश आता है और वो अपने आप को एक बॉक्स में बंद पाती है। Elena बॉक्स में बने एक होल से बाहर देखती है तो उसे एक आदमी जंजीरों से बंधा हुआ दिखाई देता है, जिसे Collector ड्रग इंजेक्ट करता है और उसकी ज़ुबान काटकर और उसके मुंह पर एक मास्क को स्टेपल कर देता है। Arkin लुसेलो और उसकी टीम से कहता है कि वो उन्हें सिर्फ वहां तक ले जाएगा जहां पर Collector का ठिकाना है, जिसमें सभी राजी हो जाते हैं। Arkin को जब Collector ने पकड़ा था तो उसे उसने एक बॉक्स में डाल दिया था और जब Collector अपनी कार से Arkin को कहीं पर ले जा रहा था तो Arkin ने हर मोड़ के आने पर अपने हाथ पर निशान बना लिए और इसी के सहारे सभी एक पुराने खंडर होटल में पहुंच जाते हैं जो कि Collector का ठिकाना था। Arkin के मुताबिक उसका काम खत्म हो चुका था और उसे घर जाना था, लेकिन लुसेलो उसे जबरदस्ती होटल के अंदर ले जाता है। Elena बॉक्स के अंदर से अपने कपड़े का एक हुक बाहर निकालकर बॉक्स का गेट खोल देती है, जिसके बाद वो वहां का नज़ारा देखकर डर जाती है। वहां पर कई लोगों की लाशें कटी हालत में पड़ी हुई थी और एक बॉक्स में खोलने पर उसे ये पता चलता है कि अंदर वाला व्यक्ति बॉक्स में ही मर चुका है। तभी Elena को Collector के आने की आहट होती है और वो उससे छुप जाती है। Collector देखता है कि Elena की बॉक्स का दरवाज़ा खुला हुआ है और Collector Elena को जल्दी ही ढूंढ लेता है, लेकिन तभी वहां का अलार्म बजता है और Collector Arkin लुसेलो और उसकी टीम को सीसीटीवी कैमरा में अंदर आता हुआ देख लेता है। Collector उन सभी को रोकने के लिए चला जाता है, जिसका फायदा उठाकर Elena एक डक्ट में घुस जाती है। Collector सबसे पहले गेट पर खड़े हुए आदमी को मार देता है, जिसे लुसेलो ने निगरानी के लिए रखा हुआ था। होटल के अंदर पहुंचने पर Arkin पर एक आदमी हमला कर देता है, जिसे लुसेलो गोली से उड़ा देता है और ये वही आदमी था जिसकी ज़ुबान Collector ने निकाल दी थी और Collector ने उसे हेवी ड्रग देकर उसे जानवर में बदल दिया था। सभी वहां पर कई सारी लाशों को पड़ा हुआ देखते हैं और वो ये भी देखते हैं कि कई सारे लोग उनकी तरफ बढ़ते हुए आ रहे हैं, जिसे Collector ने ड्रग देकर एक जानवर में बदल दिया था।
वो लोग जिनका मानसिक संतुलन खो चुका था, वो सभी उन पर हमला कर देते हैं, जिसे लुसेलो और उसकी टीम अपनी गोलियों से उड़ा देते हैं। लुसेलो देखता है कि उस होटल में मोबाइल जैमर लगे हुए हैं, जिससे कि मोबाइल में नेटवर्क नहीं मिल रहा था और वो पुलिस को कॉल करके यहाँ पर बुला नहीं सकते। Elena डक्ट के जरिए एक रूम में पहुँचती है, जहाँ पर उसे एबी नाम की एक लड़की मिलती है, जिसे शायद Collector ने ही किडनैप करके रखा हुआ था, और Elena एबी को भी अपने साथ बाहर ले जाती है। इधर Arkin और लुसेलो की टीम की तरफ ब्रायन आता है और जब लुसेलो की टीम का एक मेंबर उसके पास जाता है तो ब्रायन की गर्दन के पीछे लगा हुआ बॉम्ब फट जाता है, जिसके बाद ऊपर से तीन नुकीली रॉड नीचे की तरफ आती है और लुसेलो की टीम मेंबर की जान ले लेती है और Arkin मौका देखकर चुपचाप वहां से निकल जाता है। Elena एबी के साथ बाहर निकलने का रास्ता ढूंढ रही थी, लेकिन एबी को पता चलता है कि Elena को सुनने में तकलीफ होती है और एबी ये देखकर डर जाती है क्योंकि Collector ऐसे लोगों के साथ काफ़ी बुरा बर्ताव करता है। जल्द ही Collector वहां पर आ जाता है, जिससे कि Elena भाग जाती है और Collector उसके पीछे चल देता है। Elena रास्ते में देखती है कि होटल में कई सारे ट्रैप मौजूद है, जिससे कि वो केयरफुली बचकर निकल जाती है। Arkin एक ऐसे हॉल में पहुंचता है जहां पर Collector अपने कलेक्शन को रखता है, जिसमें वो ह्यूमन बॉडीज को कलेक्ट करता था और उनका कई तरह से ऑपरेशन भी किया करता था। Arkin आगे चलकर देखता है कि एक रूम में एक लड़की कैप्चर्ड है, जिसे Collector गला काटकर मार देता है और Arkin Collector से बचकर भागने लगता है, लेकिन भागते समय Arkin को लुसेलो की टीम का मेंबर पकड़ लेता है। Collector सभी को वहां पर देखता है और लुसेलो की टीम के मेंबर को एक हुक के जरिए उठाकर मार डालता है। फिर Collector की एक झड़प लुसेलो से होती है और Collector उसकी एक टीम मेंबर को अपने साथ रस्सी से बांधकर ले जाता है, जिसके बाद Arkin वहां से भागने की बात करता है, लेकिन लुसेलो Arkin से कहता है कि वो Elena को लिए बगैर यहाँ से नहीं जाएगा और दोनों Elena को ढूंढने के लिए चल देती है, जहाँ पर उन्हें एबी मिलती है और वो उनसे ये कहती है कि उसे पता है कि Elena कहाँ पर है। अचानक वहाँ पर किसी के चिल्लाने की आवाज़ आती है, जो कि लुसेलो की टीममेट की थी, जिसकी चमड़ी Collector एक ब्लेड से काट रहा था और वो जोर जोर से चिल्ला रही थी। लुसेलो और Arkin जब उस आवाज़ के पीछे पीछे जाते हैं तो उन्हें ये पता चलता है कि Collector ने एक डमी में स्पीकर लगा रखा है ताकि वो सभी वहां पर आए, जबकि लुसेलो की टीममेट को Collector ने कई सारी ब्लेड के बीच बांध रखा है और यहाँ पर उस डमी में एक बॉम्ब फिट होता है, जिससे जैसे तैसे Arkin और लुसेलो बच जाते हैं और उस टीममेट को Elena बचा लेती है। फिर लुसेलो और Arkin भी Elena के पास पहुंच जाते हैं। Elena सबसे कहती है कि उन्हें एबी की बात नहीं सुनना चाहिए क्योंकि वो पागल हो चुकी है। Arkin लुसेलो की बंदूक लेकर बाहर घूम रहे एक आदमी के पैर में गोली मार देता है ताकि वो यहाँ पर पुलिस को बुलाए, लेकिन Collector को गन फायर की आवाज़ आ जाती है और वो चौकन्ना हो जाता है, फिर जल्दी ही वहाँ पर पुलिस भी आ जाती है और Arkin एक और गोली पुलिस की तरफ चलाता है ताकि पुलिस को ये पता चले कि गोली यहाँ से चली है और वो उन्हें बचा ले। एबी वहाँ का दरवाज़ा लॉक कर देती है और Collector को बुला लेती है क्योंकि उसे ये लगता था कि Collector उससे प्यार करता है। अब लुसेलो, Arkin और Elena वहाँ पर कैद हो चुके थे और तभी लुसेलो की टीममेट को गुस्सा आता है और वो एबी को जोर से धक्का दे देती है, जिससे कि एबी का पैर एक ट्रैप पर पड़ जाता है और दो नुकीले बेल्ट एबी को दबोचकर उसे मार डालते हैं। फिर Collector वहाँ पर दो खतरनाक कुत्तों के साथ आता है और उन पर गोलियां बरसाना शुरू कर देता है, जिससे कि एक गोली लुसेलो को लगती है और वो ज़मीन पर गिर जाता है और उसके हाथ से एक ट्रैप एक्टिवेट हो जाता है। वो कुत्ते Arkin पर हमला करते हैं और Arkin अपने आप को बचाने के लिए उन कुत्तों को चाकू से मार देता है। फिर जब Collector एबी को मरा हुआ देखता है तो वो गुस्से में आकर Elena को उठाकर ले जाता है। Arkin और लुसेलो की टीममेट Elena को बचाने जाते हैं, लेकिन लुसेलो उनके साथ नहीं आ सकता था क्योंकि उसके हाथ से ट्रैप एक्टिवेट था और जैसे ही वो अपना हाथ हटाएगा तो ट्रैप में दबकर मर जाएगा। Arkin और लुसेलो की टीममेट जल्दी ही Elena के पास पहुंच जाते हैं और Elena के पास पहुंचते ही वो Collector के केज में कैद हो जाते हैं। अब पुलिस भी जल्दी ही उस होटल में घुसने वाली थी, जिससे बचने के लिए Collector पूरे होटल में पेट्रोल छिड़क कर भागने की तैयारी करता है। Arkin, Elena और लुसेलो की टीममेट उस केज में ही थे और जल्दी ही वो मरने वाले थे। वे सभी वहां का लॉक खोलने की पूरी कोशिश करते हैं, लेकिन किसी का भी हाथ वहां तक नहीं पहुंचता। तभी Arkin लुसेलो की टीममेट से ये कहता है कि वो उसका हाथ ट्विस्ट करके तोड़ दे, क्योंकि उसके हाथ की हड्डी पहले से ही टूटी हुई है और वो इस तरह से अपना हाथ मोड़ सकता है। वो टीममेट भी वैसा ही करती है जैसा कि Arkin उससे कहता है, लेकिन Arkin को इसमें बहुत ज़्यादा दर्द होता है, जिसके बाद Arkin अपना टूटा हुआ हाथ बाहर निकालकर वहाँ का लॉक खोल लेता है और जल्दी ही वो सब उस केज से भाग जाते हैं। वो सभी उस होटल से भाग ही रहे थे कि तभी Collector उन तक पहुंच जाता है और लुसेलो की टीममेट को मार देता है, जिसके बाद Collector Arkin को मारने वाला था। फिर Collector Arkin को मारने ही वाला था कि तभी वहां पर लुसेलो जैसे तैसे ट्रैप से बचकर पहुंच जाता है और वो Collector के साथ हाथापाई करता है, जिसमें Collector उसे चाकू से स्टैब करके मार देता है। Collector उस होटल में ऑलरेडी आग लगा चुका था और वो Arkin को मारने वाला था। वो Arkin के गाल में चाकू घुसा देता है और Arkin अपने बचाव में Collector को धक्का देता है और Collector सीधा एक बंद पड़ी लिफ्ट में नीचे गिर जाता है, जहां पर कई सारी लाशें और पेट्रोल के टैंक पड़े हुए थे और Arkin उस पेट्रोल टैंक में आग लगाकर Collector का खात्मा कर देता है। अब जल्दी ही पूरे होटल में आग लग चुकी थी, जिसमें Arkin पूरी तरह से फंस जाता है। तभी Elena वहां पर एक वाटर टैंक को फोड़ देती है, जिससे कि उस एरिया की आग बुझ जाती है और वो Arkin को लेकर उस होटल से बाहर आने में कामयाब होती है। फिर Elena अपने पिता से मिलती है और वो Arkin को thanks कहती है।
पुलिस को उस होटल से कई सारे बॉक्सेस मिलते हैं जिसमें Collector लोगों को बांध कर रखता था, लेकिन उन्हें Collector की लाश उस होटल में कहीं पर भी नहीं मिली और ये सीन यहीं पर कट हो जाता है। मूवी के एंड में हम एक आदमी को देखते हैं जो कि अपने घर में था। उसे ये लगता है कि कोई उसके घर में घुस चुका है और उस आदमी का चेहरा नहीं दिखाया जाता। फिर वो आदमी अपने घर में एक बॉक्स को देखता है जो कि हूबहू Collector वाले बॉक्स की ही तरह मैच करता था। फिर अचानक Arkin उस आदमी के सिर पर बंदूक तान देता है और वो आदमी और कोई नहीं बल्कि Collector होता है, जिससे Arkin कहता है कि वो उसे वही दर्द पहुंचाएगा जो कि Collector ने उसे दिया था। जिसके बाद Arkin Collector को उसके ही बॉक्स में धक्का दे देता है और उसका दरवाज़ा बंद कर देता है और इसी के साथ ये मूवी यहीं ख़त्म हो जाती है। तो ये मूवी Elena नाम की लड़की के रेस्क्यू पर बनी हुई है, जिसे एक सीरियल किलर किडनैप कर लेता है। इस सीरियल किलर को Collector कहा गया है क्योंकि वो लोगों के शरीर के कुछ पार्ट कलेक्ट करके रखता था और वो लोगों की बॉडी को कीड़े के आकार में भी बनाता था। Elena को बचाने के लिए Elena के फादर लुसेलो और उसकी टीम को हायर करते हैं, जो कि Arkin की मदद लेते हैं, क्योंकि वही इकलौता जिंदा व्यक्ति था जो Collector के चंगुल से बचकर वापस आया। लुसेलो Arkin के साथ मिलकर Elena को ढूंढ लेता है, लेकिन खुद को और अपनी टीम को Collector से नहीं बचा पाता। अब बताया गया है कि होटल तो जल जाती है, लेकिन वहाँ पर Collector की बॉडी नहीं मिलती, बस उसका जला हुआ मास्क मिलता है, जिससे Arkin ये समझ जाता है कि Collector वहाँ से भाग गया। पूरी तरह ठीक होने के बाद Arkin अपने शहर से 50 किलोमीटर के अंदर अंदर जितने भी एंटोमोलॉजिस्ट यानी कि कीड़ों मकोड़ों की स्टडी करने वाले उनकी छानबीन करता है, तो उसे ये पता चलता है कि Collector के पिता का एक म्यूजियम था और Collector भी एक म्यूजियम बनाना चाहता है, लेकिन ह्यूमन बॉडी को ऑपरेट करके एक कीड़े में बदल के। Arkin Collector का पता लगा लेता है और अपना बदला लेता है, जिसके बाद ये मूवी यहीं पर ख़त्म हो जाती है। दोस्तों वैसे तो इस मूवी के तीन पार्ट है, पहला The Collector, दूसरा The Collection जिसे हमने इस वीडियो में देखा, और तीसरा द कलेक्टेड जो कि जल्द ही आने वाला है। अगर आप सभी को The Collection पसंद आई हो और इसके बाकी के पार्ट्स का भी एक्सप्लेनेशन चाहते हैं तो please let me know in comment section और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें क्योंकि जल्द ही कई सारे वीडियोस आने वाली है।